सो movie की स्टार्ट में हम सूफी नाम की एक 10 साल की बच्ची को देखते हैं, जो अनाथालय में रहती थी, क्योंकि जब वो छोटी थी तब उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई। सोफी को नींद आने की बीमारी है, इसलिए वो पूरी रात जाकर गुजारती है और पूरे अनाथालय में घूमती रहती है। वेल, एक रात जब सारे बच्चे सो रहे होते हैं, तब सोफी को विंडो के पास एक बिल्ली की आवाज़ सुनाई देती है। अब क्योंकि उसे नींद नहीं आ रही थी, वो उसे देखने के लिए बाहर चली जाती है। सोफी जब बालकनी में होती है तो देखती है कि कुछ बिल्लियों ने डस्टबिन को गिरा दिया है और फिर तुरंत बाद वो देखती है कि बिल्डिंग के पीछे से एक बड़ा सा हाथ डस्टबिन को उठाकर उसकी सही जगह पर रख देता है, जिसके बाद वो बिल्डिंग के पीछे से एक बड़े से जायंट को बाहर आता देखती है, जिसे देख सूफी बहुत डर जाती है और जल्दी से अपने बिस्तर पर चली जाती है। लेकिन फिर वो जायंट विंडो से अपना हाथ अंदर डालकर सूफी को वहाँ से उठा लेता है और फिर उसे अपने साथ ले जाता है। आगे हम देखते हैं कि जायंट सोफी को अपने साथ लेकर एक दूसरी दुनिया में चला जाता है। ये दुनिया थी जायंट्स की दुनिया, यानी कि यहाँ पर सिर्फ़ जायंट ही रहते हैं। सोफी जब जायंट के घर पहुँचती है तो देखती है ये तो एक बहुत बड़ा घर है। वहाँ की हर एक चीज़ जायंट की तरह बड़ी थी। सोफी वहाँ से बचकर भागने की कोशिश करती है, जिस पर वो जायंट उससे कहता है कि यहाँ से भागने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए तुम यहाँ से कहीं भी नहीं भाग सकती। ये सुनकर सोफी और भी ज़्यादा डर जाती है, जिसके बाद वो जायंट सूफी को एक पेन पर रख देता है और उससे बोलता है कि मुझे बहुत भूख लग रही है और फिर वो सब्ज़ियाँ काटने लगता है। सूफी को लगता है कि वो जाइंट मुझे ही खाने वाला है, लेकिन तभी उसे वहाँ पर और भी जाइंट्स के हंसने की आवाज़ें सुनाई देती हैं। वो उस बूढ़े जाइंट से पूछती है कि क्या यहाँ पर और भी जाइंट हैं? जिस पर वो जाइंट उसे बताता है कि हाँ, यहाँ पर और भी जाइंट हैं और वो सारे के सारे जाइंट्स खाने वाले हैं, यानी कि वो इंसानों पर कोई तरस नहीं खाते और उन्हें कच्चा ही चबा लेते हैं। ये सुनकर सोफी बहुत ज़्यादा डर जाती है, इसलिए वो उस जाइंट से पूछती है तो क्या आप भी मुझे खाने वाले हैं? जिस पर वो जाइंट उससे कहता है कि नहीं, मैं एक वेजिटेरियन जाइंट हूँ, मैं इंसानों को नहीं खाता। वेल जाइंट की इस बात से हमें पता चलता है कि वो एक अच्छा और रहमदिल जाइंट है। ये सुनने के बाद सोफी उस जाइंट से पूछते हैं कि अगर आप इंसानों को नहीं खाते तो फिर आप मुझे यहाँ पर लेकर क्यों आए हैं? जिस पर वो जाइंट उससे कहता है कि तुमने मुझे इंसानों की दुनिया में देख लिया था और क्योंकि तुम वहाँ पर मेरे बारे में सबको बता देती, जिससे इंसानों को हमारा पता चल जाता और हम जाइंट्स की जान खतरे में पड़ जाती। यही कारण है कि मुझे तुम्हें यहाँ लाना पड़ा। तो अब से तुम अपनी सारी ज़िंदगी यहाँ मेरे साथ ही गुजारोगी। जिस पर सोफी उससे कहती है कि नहीं, मैं तो यहाँ से भाग जाऊँगी। वो जाइंट उससे कहता है कि नहीं, तुम यहाँ से निकलने की गलती भी मत करना, वरना बाहर बैठे जाइंट तुम्हें ज़िंदा चबा जाएँगे। इतना कहकर वो जाइंट सोफी को एक बोर्ड पर रख देता है और फिर उससे कहता है कि तुम थोड़ी देर आराम कर लो। लेकिन सोफी को तो नींद आने की बीमारी थी। फिर वो देखती है कि बूढ़ा जाइंट अपने बैग से बड़ी बड़ी बोतलें निकाल रहा है, जिनमें कोई चीज़ चमक रही थी। सोफी उससे पूछती है कि इन बोतल्स में क्या है, जिस पर वो जाइंट उसे बताता है कि इसमें ड्रीम्स हैं, जिस पर सोफी कहती है कि फिर तो ये मेरे किसी काम के नहीं है, क्योंकि मुझे तो नींद ही नहीं आती।
जिसके बाद वो जाइंट सोफी की कहानियों वाली बुक को पढ़ने लगता है। जाइंट जब उन कहानियों को पढ़ रहा होता है जिसे सुनकर सोफी को नींद आ जाती है। वेल सोफी जब सो रही होती है तब वो जाइंट एक बॉटल लेता है और उसमें से एक ड्रीम को बाहर निकाल लेता है। इतनी देर में सोफी की आंख खुल जाती है और वो देखती है कि जाइंट अभी भी सो रहा है, इसलिए वो मौके का फायदा उठाकर वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसे एक बहुत बड़ा जाइंट पकड़ लेता है जो वाकई उस रहमदिल जाइंट से बहुत बड़ा होता है। सोफी उस जाइंट को कहती है कि प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो, लेकिन वो जाइंट सोफी की एक नहीं सुनता और वो उसी वक्त उसे निगल जाता है और फिर उसके तुरंत बाद सोफी की आंख खुल जाती है। इसका मतलब ये था कि ये सब सोफी का एक डरावना सपना था। जाइंट के जागने के बाद सोफी उससे पूछती है कि मुझे पता है ये सब आपने ही किया है, क्योंकि ना ही मुझे नींद आती है और ना ही मुझे सपने आ सकते हैं। जिस पर वो जाइंट उससे कहता है कि मुझे ऐसा करना पड़ा और मैंने ऐसा इसलिए किया ताकि मैं तुम्हें ये बता सकूं कि बाहर तुम्हारे लिए कितना खतरा है, इसलिए तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा कि तुम अपनी सारी जिंदगी यहीं पर रहो। वेल ये दोनों इस बात पर बहस कर ही रहे होते हैं कि तभी वहां पर एक बड़ा जाइंट घर के अंदर घुस आता है जो वाकई बहुत बड़ा था। आते ही वो जाइंट रहमदिल जाइंट से पूछता है कि बोने बताओ तुम यहाँ पर किससे बात कर रहे थे। दरअसल यहाँ पर सारे जाइंट्स इस रहमदिल जाइंट को बोना कहकर बुलाते थे क्योंकि वो साइज में सबसे छोटा था। तो बूढ़ा जाइंट उस बड़े जाइंट से कहता है कि नहीं, मैं तो किसी से बात नहीं कर रहा था। इसी बीच जल्दी से सोफी कहीं पर छिप जाती है। वेल बड़े जाइंट को हाथ पर चोट लगी थी, इसलिए वो यहाँ पर पट्टी करवाने के लिए आया था। अब क्योंकि वो जाइंट एक कार्निवल था जिस वजह से उस घर में उसे इंसान की खुशबू आती है, इसलिए वो वहां पर पड़ी हर एक चीज को देखने लगता है। सोफी जल्दी से उस सब्जी के अंदर छिप जाती है जिसे वो बूढ़ा जाइंट काट रहा था, और जब वो बड़ा जाइंट उसी सब्जी को स्मेल करता है तो उसे उसमें से इंसान की खुशबू आती है। बड़े जाइंट को लगता है कि उसने आज तक ऐसी सब्जी कभी नहीं खाई, तो अब वो बड़ा जाइंट उस सब्जी को खाने ही वाला होता है जिसमें सोफी छुपी हुई थी। बूढ़ा जाइंट उससे कहता है कि रुको, तुम ये नहीं खा सकते, क्या तुम भूल गए हो कि तुम वेजिटेबल्स नहीं खाते हो? जिस पर बड़ा जाइंट उससे कहता है कि अरे हाँ, ये मैं कैसे भूल सकता हूँ, मैं तो सब्जियां खाता ही नहीं हूँ। और फिर वो सब्जी को वहीं पर फेंक देता है जिससे सोफी की जान बच जाती है। इस सब के बाद उस बूढ़े जाइंट को कहीं पर जाना होता है तो सोफी उससे पूछती है कि आप कहाँ जा रहे हैं। बूढ़ा जाइंट उसे बताता है कि मैं किसी जरूरी काम से बाहर जा रहा हूँ, जिस पर वो पूछती है कि कौन सा जरूरी काम, मुझे भी आप अपने साथ ले चलो। लेकिन वो जाइंट ना तो उसे कुछ बताता है और ना ही वो उसे अपने साथ ले जाना चाहता है। लेकिन फिर वो सोफी के काफी जिद करने पर उसे बताता है कि मैं ड्रीम्स पकड़ने जा रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकता क्योंकि बाहर जो जाइंट सो रहे हैं अगर वो जाग गए और उन्होंने तुम्हें देख लिया तो बहुत बुरा होगा। लेकिन इतने खतरे के बावजूद सोफी उसके साथ ही जाना चाहती थी, इसलिए बार बार जिद किए जा रही थी। बूढ़े जाइंट के मना करने के बाद भी जब सोफी नहीं मानती तो वो उसे अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो जाता है। तो अब जब वो दोनों बाहर आते हैं तो देखते हैं कि सारे जाइंट्स गहरी नींद में सो रहे हैं। वो दोनों चुपके से उनके बीच से निकलना चाहते थे कि तभी उन सारे जाइंट्स की आंख खुल जाती है और फिर वो उस बूढ़े जाइंट को परेशान करने लगते हैं। वो उससे कहते हैं कि तुम यहाँ से कहीं नहीं जाओगे, क्योंकि अगर तुम वापस इंसानों की दुनिया में गए तो हम जाइंट्स की जान खतरे में पड़ जाएगी। वो सारे जाइंट्स मिलकर उस बूढ़े जाइंट को बहुत परेशान करते हैं।
इसी बीच सोफी मौके का फ़ायदा उठाकर एक गाड़ी के अंदर छिप जाती है, जिसके बाद वो बूढ़ा जाइंट आसमान की तरफ़ इशारा करके उन सबसे कहता है कि वो देखो, और तब सारे जाइंट्स बादल की ओर देखने लगते हैं। दरअसल वहाँ पर बारिश होने वाली थी और इन सारे जाइंट्स को पानी से डर लगता है, क्योंकि उन्हें वाटर फोबिया था। तभी वहाँ पर बारिश होने लगती है और वो सारे जाइंट्स जाकर कहीं छिप जाते हैं, जिससे वो दोनों मौका पाते ही वहाँ से भाग जाते हैं। आगे जाकर वो दोनों एक पहाड़ पर चढ़ते हैं और चलते चलते वो दोनों बादलों से भी काफ़ी आगे निकल जाते हैं। आगे जाकर ये दोनों एक लेक के पास पहुँचते हैं, जिसके पास एक बहुत ही बड़ा और खूबसूरत पेड़ था। तभी बूढ़ा जाइंट पानी में कूद जाता है और फिर उसके साथ सोफी भी पानी में कूद जाती है, जिसके बाद वो दोनों लेक के दूसरे किनारे पर पहुँच जाते हैं और आ जाते हैं ड्रीम्स की दुनिया में, जहाँ से वो बूढ़ा जाइंट ड्रीम्स को पकड़कर अपनी दुनिया में ले जाता था। तो अब वो दोनों मिलकर ढेर सारे ड्रीम्स को पकड़ लेते हैं और फिर वापस अपनी दुनिया में जाने लगते हैं। ये दोनों अब एक दूसरे के काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए थे और एक दूसरे के साथ काफ़ी खुश भी थे। इसी बीच बूढ़ा जाइंट सोफी को बताता है कि मैं उन बाकी जाइंट से बहुत अलग हूँ, इसलिए वो लोग मुझे बोना कहकर चिढ़ाते रहते हैं। लेकिन फिर वो एक बात सोचकर बहुत खुश हो जाता है कि मुझे यहाँ पर कोई ऐसा भी मिला था जो मुझे बिग फ्रेंडली जाइंट कहकर बुलाता था। ये सुनकर सोफी जाइंट से कहती है तो आज से मैं भी आपको बिग फ्रेंडली जाइंट यानी bfg ही कहूँगी। तो अब ये दोनों घूमते फिरते इंसानों की दुनिया में आ जाते हैं, जहाँ पर कई सारे बच्चे अपने अपने घरों में सो रहे होते हैं, जिन्हें जाइंट उन सारे बच्चों को अच्छे अच्छे ड्रीम्स दिखाता है। तभी सोफी जाइंट से पूछती है कि इन ड्रीम्स के बारे में क्या आपको आपके पेरेंट्स ने बताया था, जिस पर वो जाइंट्स उसे कहता है कि नहीं, जाइंट्स के पेरेंट्स नहीं होते। फिर वो जाइंट से उसकी उम्र पूछती है तो जाइंट उसे बताता है कि मेरी उम्र उतनी ही है जितनी इस दुनिया की है। जब ये दुनिया बनी थी तब जाइंट भी बन गए थे, लेकिन इस दुनिया में जाइंट को इंसानों से छुप कर रहना पड़ता है। वेल इसी तरह बातें करते हुए वो दोनों वापस जाने लगते हैं कि तभी अचानक सोफी जाइंट से पूछती है कि मेरा ब्लैंकेट कहाँ पर है। दरअसल सोफी का ब्लैंकेट जाइंट्स की दुनिया में ही रह गया था और अब इस बात की वजह से जाइंट बहुत परेशान हो जाता है। वो सोफी से कहता है कि अब मैं तुम्हें वापस अपने साथ नहीं ले जा सकता, क्योंकि अब तक उन जाइंट्स को पता चल गया होगा कि मेरे साथ कोई इंसान भी है। और तभी जाइंट सोफी को एक बात बताता है कि बहुत सालों पहले मुझे एक बच्चा मिला था, वो भी इतना ही प्यारा और इनोसेंट था जितनी कि तुम हो। उसने भी तुम्हारी तरह मुझे देख लिया था, जिस वजह से मुझे उस बच्चे को जाइंट की दुनिया में ले जाना पड़ा। जाइंट उसे बताता है कि उसी बच्चे ने मुझे पढ़ना सिखाया, लेकिन जब तक मैं उस बच्चे को उसकी दुनिया में वापस ले जाता तब तक काफी देर हो चुकी थी और मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता कि जो उस बच्चे के साथ हुआ वो तुम्हारे साथ भी हो। तो अब जाइंट सोफी को छोड़कर वहां से जाने लगता है। तब सोफी जो उसके साथ ही जाना चाहती थी वो जाकर बालकनी से कूद जाती है, क्योंकि वो जानती थी कि bfg उसे बचा लेगा और होता भी ठीक वैसा ही है, bfg उसे बचा लेता है, जिसके बाद उसे ना चाहते हुए भी उसे अपने साथ ले जाना पड़ता है। वहीं दूसरी ओर वो सारे कार्निवल जायंट्स उनका पहले से ही इंतजार कर रहे होते हैं, क्योंकि सारे जायंट्स जान चुके थे कि बूढ़े जायंट के पास कोई इंसान है और क्योंकि उन सारे जायंट्स को लगता है कि अब जायंट्स की दुनिया खतरे में है, वो जानना चाहते थे कि वो इंसान कहाँ पर है ताकि वो उसे मार सकें।
और इसीलिए वो ब्लैंकेट की मदद से bfg के घर को चेक करते हैं और सारे सामान को तोड़ फोड़ कर रख देते हैं। लेकिन तभी मौका पाते ही bfg उस ब्लैंकेट को जला देता है और फिर वो उन सारे जायंट्स को अपने घर से जाने के लिए बोलता है। सोफी वहीं दीवार पर लगी एक पिक्चर को देखती है जो कि एक प्रिंसेस की पिक्चर थी। उस पिक्चर को देखकर सोफी को एक आइडिया आता है और वो bfg से कहती है कि आप प्रिंसेस के लिए एक ड्रीम बनाएं और उस ड्रीम में आप ये बताना कि इंसानों की दुनिया के अलावा एक जायंट्स की दुनिया भी है और वो सारे जायंट्स बहुत खतरनाक हैं जो बच्चों को मारकर खा जाते हैं। साथ ही इसी ड्रीम में आप हम दोनों को भी शामिल कर लेना ताकि जब हम प्रिंसेस के सामने जाएं तो वो हमें पहचान सके। ये सुनकर bfg ठीक ऐसा ही एक ड्रीम तैयार करते हैं और इस ड्रीम को और भी डरावना बनाने के लिए वो सिटी के सारे मिसिंग बच्चों को भी डाल देते हैं और फिर वो दोनों उस ड्रीम को लेकर प्रिंसेस के घर चले जाते हैं और प्रिंसेस की नींद में वो ड्रीम डाल देते हैं। प्रिंसेस अपने सपने में वो सब कुछ देख लेती है जो ये दोनों दिखाना चाहते थे। वेल, प्रिंसेस की जब आँख खुलती है तो वो बहुत डरी हुई होती है क्योंकि ये एक डरावना सपना था। प्रिंसेस अपने सपने के बारे में अपनी केयरटेकर को बताती है जिस पर वो कहती है कि आप फिक्र मत कीजिए, ये बस आपका एक डरावना सपना था। लेकिन जब वो न्यूज़पेपर पढ़ती है तो उसमें कई सारे बच्चों की मिसिंग होने की खबर छपी हुई होती है। ये ठीक वैसा ही था जैसा उसने सपने में देखा था। तभी प्रिंसेस केयरटेकर से कहती है कि पर्दे हटाओ और जब केयरटेकर पर्दा हटाती है तो विंडो पर सोफी खड़ी हुई होती है। प्रिंसेस सोफी को देखकर बहुत हैरान हो जाती है क्योंकि कल रात उसने सोफी को अपने सपने में देखा था जिसे आज के पहले उसने कभी नहीं देखा था। तो अब सोफी उन्हें bfg के बारे में सब कुछ बताती है और साथ ही साथ प्रिंसेस से प्रॉमिस भी लेती है कि आप मुझसे वादा करें कि आप bfg को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। जिसके बाद bfg प्रिंसेस के सामने आता है और बहुत ही तमीज से उनके सामने झुक जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि bfg को ठीक से बोलना नहीं आता था, यानी कि वो महारानी को मरजानी कहता था और इंसान को इंसान, जो सुनने में काफी फनी लगता है। तो अब प्रिंसेस दोनों का welcome करती है और उन्हें काफी अच्छे से ट्रीट भी करती है, जिसके बाद ये लोग प्रिंसेस को सारी बात बता देते हैं। सोफी और जायंट की बातें सुनने के बाद प्रिंसेस उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाती है और फिर वो अपनी पूरी आर्मी को bfg की मदद करने के लिए जायंट्स की दुनिया में भेज देती है। तो अब प्लान के मुताबिक वो लोग एक जगह पर रुक जाते हैं और bfg उन सारे कार्निवल जायंट्स के लिए एक ड्रीम बनाता है जिसमें वो इन जायंट्स के लिए शर्मिंदगी और पछतावा डालेगा उनके बुरे कामों के लिए। वेल, जब ड्रीम तैयार होता है तब bfg को याद आता है कि ड्रीम डालने वाली चीज तो मैं प्रिंसेस के महल में ही भूल आया हूँ और उस चीज के बिना ऐसा करना बहुत रिस्की था। लेकिन सोफी इस तरह हार नहीं मानना चाहती थी, इसलिए वो हिम्मत करके उस ड्रीम वाले जार को उस जगह पर ले जाती है जहां पर वो सारे जायंट्स सो रहे थे। लेकिन इसके पहले कि सोफी जार को तोड़ पाती तभी उन सारे जायंट्स का लीडर उठ जाता है। वो जैसे ही सोफी को पकड़ने वाला होता है, सोफी जार को तोड़ देती है और ये ड्रीम उन सभी जायंट्स की नींद में चले जाते हैं जो अभी भी सो रहे थे। वेल, अब जब वो सारे जायंट्स जागते हैं तो उन्हें बुरे कामों की शर्मिंदगी और पछतावा होता है, लेकिन उन सभी जायंट्स का लीडर वो तो जाग रहा था, इसलिए उसे कोई भी पछतावा और शर्मिंदगी नहीं हो रही थी, इसलिए वो सोफी पर अटैक किए जा रहा था। लेकिन तभी bfg सोफी को बचाने उस जायंट के सामने आ जाता है, लेकिन bfg कार्निवल के सामने बहुत छोटा था, इसलिए वो जायंट उसे अपने हाथ में उठा लेता है।
लेकिन जैसे ही वो bfg को मारने वाला होता है कि प्रिंसेस की पूरी आर्मी वहां पर आ जाती है और फिर वो लोग सारे जायंट्स को पकड़कर अपने साथ उड़ाकर ले जाते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि आर्मी के लोग उन सभी जायंट्स को समुद्र के बीचों बीच एक आइलैंड पर ले जाकर छोड़ देते हैं। अब क्योंकि इनके चारों तरफ पानी था और ये लोग पानी से डरते भी हैं, इसलिए अब ये जायंट्स यहाँ से भाग नहीं सकते थे और हमेशा के लिए यहाँ पर फंस गए हैं। प्रिंसेस जायंट के लिए यहाँ पर सब्जी के बीज भी देती है ताकि जायंट्स उन बीजों की मदद से यहाँ पर सब्जी की खेती कर सकें और अपनी सारी जिंदगी वो सब्जी ही खाएं। अब क्योंकि उन जायंट्स को ये सब्जी पसंद ही नहीं थी, उन्हें ना चाहते हुए भी अपनी पूरी जिंदगी इस सब्जी को ही खाना पड़ेगा। इसके बाद हम सोफी को देखते हैं जो अब अनाथालय में नहीं रहती बल्कि प्रिंसेस के महल में रहती है और वो यहाँ पर बहुत खुश है और जब चाहे bfg से बात भी कर सकती है, क्योंकि bfg ने उसे बताया था कि वो इस दुनिया की सारी आवाजें सुन सकता है। वहीं दूसरी तरफ हम bfg को देखते हैं जो अब जायंट्स की दुनिया में बिल्कुल अकेला है और अब उन्होंने उस पूरी जगह पर सब्जी की खेती कर ली है जिससे वो बहुत खुश है। इसी के साथ दोस्तों ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।